जब इनको निमंत्रण मिला सोनिया जी को, राहुल जी को, कब मिला? जब ओलंपिक्स खेल हुए तो Congress पार्टी को भी, गांधी परिवार को भी वहां पर न्योता दिया गया और ये लोग उस समय china भी गए, खेल देखने गए थे, खेल करके आ गए, वहां पर एक एग्रीमेंट साइन करके आ गए जहां पर हाई लेवल एक्सचेंज होना था दो पार्टियों के बीच में। अब पता नहीं किस तरह का हाई लेवल एक्सचेंज होना था, ये तो 2017 में हमको जुलाई में देखने को मिला, जब डोकलाम में अतिक्रमण करने का प्रयास उस समय चीन की सेना ने किया तो हमारे सेना के जवानों ने मुंह तोड़ जवाब उनको दिया, लेकिन rahul gandhi जी उस समय चीन के अधिकारियों के साथ, डिप्लोमेट के साथ हाथ भी मिला रहे थे, खाना भी खा रहे थे, ना जाने क्या रणनीति और क्या क्या एक्सचेंज कर रहे थे। ये इससे पता चलता है कि जो 2008 में इनका एग्रीमेंट हो गया था, उस समय एक पेमेंट भी की गई थी। पेमेंट किसको की गई? पेमेंट की गई थी rajiv gandhi foundation को। और ये rajiv gandhi foundation को जो पेमेंट की गई 2005-7 के बीच में, ये किस लिए की गई? और ये उस समय की गई जब sonia gandhi जी यूपीए की, और वही यूपीए सरकार जिसके ऊपर लाखों करोड़ के भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप भी है, वो नैरेटिव के लड़ने के लिए क्या इनको चाइनीज, china के लोगों का सहयोग लेना पड़ेगा या china के समर्थक ऐसी एजेंसियों का सहयोग लेना पड़ेगा जो anti India break India campaign चलाते हैं उनका सहयोग लेना पड़ेगा। और ये नेशनल एनएसी की जो चेयरपर्सन थी, जो यूपीए में कहूंगा उस समय sonia gandhi जी, तो क्या ये पैसा और ये पार्टी उस समय से ही इस काम में लगी है? और ये एग्रीमेंट भी साइन किसी और ने नहीं किया, china के वाइस प्रेसिडेंट उस समय के स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर, CPC पॉलिट ब्यूरो के शी जिनपिंग और उनके Congress के जनरल सेक्रेटरी rahul gandhi जी के बीच में हुआ। आखिरकार इस एग्रीमेंट में क्या लिखा है? ये 2017 में भी देखने को मिला कि rahul gandhi जी देश के साथ तो खड़े नहीं हुए, लेकिन उस समय उनके अधिकारियों के साथ रहे। इसका अगला उदाहरण आपको देखने को मिलता है जब कैम्ब्रिज में, कैम्ब्रिज जज बिजनेस स्कूल में मार्च 2023 में rahul gandhi जी ने बड़े बढ़ा चढ़ाकर china की प्रेज भी की, फोर्स ऑफ नेचर कहा, एस्पायरिंग सुपर पावर कहा, भारत की तो बड़ाई नहीं कर पाए, भारत का अपमान ही करते रहे और democracy in India is under attack कहते रहे, लेकिन china का समर्थन करते रहे। और ये जो हमारा पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, उससे गुजरने वाली वन बेल्ट वन रोड, इसको लेकर भी China belt and road initiative को लेकर उनके जिस तरह से वो गुणगान करते रहे, ये अपने आप में दिखाता है कि ये एक ही गर्भनाल के तीनों हिस्सा हैं, Congress, चीन और NewsClick क्यों ना हो। ये एक बार नहीं कई बार देखने को मिला। और एक और कड़ी इसमें अगले उनके दौरे पे जुड़ जाती है, जब इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल ने, जिनके ऊपर आप देखेंगे rahul gandhi जी के अमेरिका दौरे में साथ-साथ रहे, सहयोगी रहे, आयोजन में रहे, और इनके खिलाफ त्रिपुरा सरकार ने मुकदमा भी किया कि जिस तरह से फेक न्यूज फैलाने का काम किया गया। और ये आईएमसी वही है जो NewsClick के समर्थन में उस समय भी आए थे। चोर चोर मुसेरे भाई कहां कहां इकट्ठे होते हैं, ये आप सबके सामने नजर आया। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जर्नलिस्ट हों, प्रेस गिल्ड से हों, या कोई अपने अवार्ड वापसी गैंग हो, ये सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं समय समय पर anti India break India campaign को लेकर, उस एजेंडा को लेकर। और NewsClick भी उसमें कैसी अहम भूमिका निभा रही थी। और ये Congress बैक्ड या फिर मैं कहूं जो Communist पार्टी बैक्ड भी जो पैसे उनको अलग-अलग रूट से आए हैं NewsClick को या बाकी ऐसी कंपनियों को, जो पेड मीडिया हाउस है जो झूठा नैरेटिव खड़ा करती हैं और झूठी खबर फैलाने में ये शातिर हैं। ये तो इतने शातिर हैं कि एक टेररिस्ट को भी एक एक्टिविस्ट बना देते हैं, ये टेररिस्ट को भी एक्टिविस्ट बना देते हैं। और ये NewsClick जो चलाई जाती किसी और के द्वारा नहीं, पुरकायस्था द्वारा चलाई जाती है, जो पीपीके NewsClick स्टूडियो प्राइवेट लिमिटेड है। इसको पैसा भी किस किस से प्राप्त हुआ वो अगर आप मनी ट्रेल भी देखेंगे जो सामने नजर आता है तो स्पष्ट तौर पे दिखता है कि ये जो Neville Roy Singham है, इन्होंने ही यहां पर 27 करोड़ इक्यावन लाख रुपया NewsClick में दिया, जो आगे जाकर इसमें से गौतम नवलखा को भी 20 लाख तिरपन हजार रुपए गए हैं। और एक बप्पादित्य सिन्हा जो आईटी सेल मेंबर है Communist पार्टी ऑफ India के, 82 लाख रुपया उनको भी गया है। तो कम्युनिस्ट भी कैसे Congress से पीछे रहेंगे, सबने कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ लिया है। तो NewsClick के पीछे खेल Communist पार्टी ऑफ China और Congress पार्टी जो हमारे हिंदुस्तान की है, उनका सबका ये खेल इसमें दिखता है कि कैसे भारत विरोधी एजेंडा चलाना है और कैसे एक के बाद दूसरा पैसा इनको दिया गया। और बहुत सारे सीनियर जर्नलिस्ट को इसमें से पैसा गया, मैं उसके नाम लेने में नहीं जाऊंगा, वो इतने बड़े भी नहीं जिनको इतना बड़ा बना दिया गया है। लेकिन इतना जरूर कहूंगा, ये शुरू तो की गई थी China का नैरेटिव खड़ा करने के लिए दुनिया भर के कॉन्टिनेंट्स में, लेकिन किस तरह से Congress पार्टी ने इसको साथ में ले लिया भारत विरोधी एजेंडा चलाने के लिए। क्या Congress इतनी गिर गई है और कुछ दल इनके समर्थन में NewsClick के इतना गिर गए थे कि वो सत्ता पाने के लिए इतना गिर जाएंगे कि NewsClick के समर्थन में आके पूरी Congress पार्टी खड़ी हो गई थी, इनके साथी खड़े हो गए थे, एक घमंडिया गठबंधन के लोग इसका एक हिस्सा बने रहे। और केवल यही नहीं, मैं श्रीमान अरविंद केजरीवाल जी कैसे पीछे रहते, आखिरकार वो तो चल के ही एनजीओ चलाकर आए थे, वो तो बात करते थे भ्रष्टाचार के खिलाफ वाली, आज उनकी पूरी पार्टी भ्रष्टाचार में घिरी हुई है, डूबी हुई है, मंत्री जेल में पड़े हुए हैं। तो क्या श्रीमान अरविंद केजरीवाल जी और मनीष सिसोदिया जी, इनके जिस एनजीओ में ये पार्टनर हैं, हिस्सेदार हैं, क्या उनके माध्यम से भी NewsClick की कोई फंडिंग हुई है? क्या देश को बताना चाहेंगे? तो China का पैसा भारत विरोध में एक NewsClick के माध्यम से लगे और उसमें Congress से लेकर बाकी दल भी साथ में जुड़ जाएं, तो ये अपने आप में दिखता है, अपने आप में दिखता है कि कैसे ये NewsClick Congress, communist, China news क्या कर रहे हैं वो आपको दिख ही रहा है।